हेलो दोस्तों, मैं Nigamananda Sahoo स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं आदित्य बिरला म्यूचुअल फंड का सबसे पुराना फंड के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इस फंड का पूरा डिटेल जानेंगे, इसका रिटर्न क्या है, इसमें क्या क्या स्टॉक्स है, इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसके बारे में भी पूरा जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इससे पहले आपने अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आते हैं तो लाइक जरूर करें, साथ ही साथ आप अपना फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं आदित्य बिरला सन लाइफ का Flexi Cap fund के बारे में। यानी आदित्य बिरला म्यूचुअल फंड ये सबसे पुराना फंड है, चौबीस साल का ये फंड है। अगर हम बात करें इसका एन ए वी ग्यारह सौ सत्तावन के आसपास है, जो रेगुलर प्लान का है। अगर इसका रिटर्न की बात करें, तेईस साल के टाइम फ्रेम में एक लाख रुपए आपने अगर इनिशियल इन्वेस्टमेंट किया होगा, लमसम इन्वेस्टमेंट, तो आज के डेट में उसका वैल्यूएशन एक करोड़ दस लाख रुपए के आसपास हो चुका है। तो ये फंड का परफॉर्मेंस से आपको ये पता चलता है कि कितना अच्छा परफॉर्म किया है इस फंड ने और दूसरे फंड के मुकाबले कितना अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। तो ये है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का रिटर्न। तो चलिए जानते हैं इसका पूरा डिटेल। ये फंड का ऑब्जेक्टिव क्या है। ये basically equity equity related instrument में इन्वेस्टमेंट करता है। इसमें आपको नब्बे परसेंट तक इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करेगा और दस परसेंट डेट मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर सकता है, डेट या अदर मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर सकता है। और इसका अगर बात करें मिनिमम, अगर इक्विटी के अंदर आप अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं इक्विटी म्यूचुअल फंड में, आपका टर्म मिनिमम पाँच साल होना चाहिए, पाँच साल या ऊपर होना चाहिए, ताकि ये मार्केट को बीट कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको मार्केट इन्फ्लेशन को बीट करने का रिटर्न भी मिल सकता है और नॉर्मल सेविंग अकाउंट या फिक्स डिपॉजिट से रिटर्न ज़्यादा मिल सकता है। और इसमें आपको क्योंकि ये इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करता है, स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करता है, तो इसीलिए उतार चढ़ाव भी देखने को मिल सकता है, यानी अप डाउन देखने को मिल सकता है। उसके लिए आप रेडी रहना चाहिए, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की तरह आप उसको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, तभी जाके आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है। तो जानते हैं इसका पूरा डिटेल जानते हैं। फ्लेक्सी कैप क्या होता है बेसिकली अब मैं शॉर्ट पे बता देता हूँ। फ्लेक्सी कैप इसमें यानी तीनों कैटेगरी के स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करेगा in terms of market capitalisation. तो इसमें कोई सेक्टर बायस नहीं रहेगा, किसी भी सेक्टर में इन्वेस्टमेंट कर सकता है। तो इसमें कोई लिमिटेशंस नहीं है कि किसी पर्टिकुलर सेक्टर में या किसी पर्टिकुलर मार्केट कैप स्टॉक में लिमिटेशंस नहीं है। मार्केट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से फंड का परफॉर्मेंस को नज़र में रखते हुए फंड मैनेजर अपने हिसाब से जिसमें ज़्यादा रिटर्न मिलेगा उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकता है। अगर हम बात करें इसमें Flexi Cap fund suitable किसके लिए है, जो म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर्स होते हैं, जो इक्विटी इन्वेस्टर्स होते हैं, जो स्टॉक में डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हैं, जिनको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने का एक्सपीरियंस नहीं है, वो इसके थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जो कि स्टॉक सिलेक्शन यहाँ पे फंड मैनेजर ही करेगा। आपके लिए stock selection fund manage fund manager करेगा, जो आपको रिटर्न ज़्यादा देगा उस हिसाब से वो तय करेगा किसमें ये इन्वेस्टमेंट करने वाला है, करेगा। तो आइए फंड डिटेल जानते हैं। जैसे कि ये सबसे पुराना फंड है, आदित्य बिरला म्यूचुअल फंड का Aditya Birla Sun Life mutual fund का ये पुराना फंड है जिसका लॉन्च डेट था सत्ताईस अगस्त नाइनटीन नाइंटी एट। और रिटर्न की अगर बात करें, सिंस इंसेप्शन की बात करें, बाईस पॉइंट दो छह परसेंट का रिटर्न इसने दिया है। और बेंचमार्क इसका है निफ्टी पाँच सौ ट्राई इसका बेंचमार्क है। रिस्क रिस्कोमीटर की अगर बात करें, ये हाई रिस्क रहेगा क्योंकि इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करता है और ये ओपन एंडेड स्कीम रहने वाला है। अगर एसेट की बात करें, इसमें टोटल एसेट जो सोलह हज़ार करोड़ का एसेट है, थर्टी फर्स्ट मार्च तक इसका सोलह हज़ार करोड़ का एसेट था। एक्सपेंसेस की बात करें one point nine two percent है। अगर मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें, मिनिमम सौ रुपये से आप स्टार्ट कर सकते हैं। इसका एडिशनल इन्वेस्टमेंट का जो है सौ रुपये इन्वेस्टमेंट करके भी कर सकते हैं, जो मिनिमम एडिशनल इन्वेस्टमेंट। और मिनिमम SIP की बात करें, एस I P में मिनिमम सौ रुपये से ही शुरू कर सकते हैं, यानी सबसे मिनिमम जो है सौ रुपये में आप एस I P कर सकते हैं, लमसम इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, या तो एडिशनल परचेज करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर लॉक इन की बात करें, इसमें कोई लॉक इन एप्लीकेबल है ही नहीं।
लोड का सवाल है, इसमें एग्जिट लोड एक परसेंट का लगेगा। अगर आप नब्बे डेज के अंदर आप अपना रिडेम्पशन करते हैं, यानी आपका इन्वेस्टमेंट से निकालते हैं, तभी आपको वन परसेंट का रिडेम्पशन चार्जेस लगेंगे, वन परसेंट का एग्जिट लोड लगेगा आपको। अगर इसका इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी की बात करें, कंपनी ने लॉन्ग टर्म ग्रोथ के लिए ये फंड बेहतर रहेगा। कैपिटल अप्रिसिएशन लॉन्ग टर्म में आपको कैपिटल अप्रिसिएशन देखने को मिलेगा, जो कि नाइन्टी परसेंट तक इसका investment equity equity related instrument में इन्वेस्टमेंट करेगा। दस परसेंट तक इन्वेस्टमेंट रहेगा डेट और मनी मार्केट के अंदर मार्केट के अंदर ये इन्वेस्टमेंट करने वाला है। तो खास करके इसका जो स्ट्रेटेजी रहेगा, इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी रहेगा, दोनों रहेगा, top top down and bottom up approach, दोनों अप्रोच ये फॉलो करेगा। और ये इन्वेस्टमेंट कर सकता है, I P O में भी इन्वेस्टमेंट कर सकता है, कुछ परसेंट इन्वेस्टमेंट कर सकता है, साथ ही साथ इमर्जिंग सेक्टर में या तो प्राइमरी मार्केट ऑफरिंग्स के अंदर ये इन्वेस्टमेंट कर सकता है। अगर इसका ट्रेलिंग रिटर्न की अगर बात करें, मेन बात होता है कि अगर कोई इन्वेस्टमेंट करता है किसी फंड में तो उसका परफॉर्मेंस भी देखना जरूरी हो जाता है। तो परफॉर्मेंस की अगर बात करें, इसका ट्रेलिंग रिटर्न पिछले पाँच साल का अगर बात करें ट्वेल्व पॉइंट एट जीरो था, जबकि तीन साल का सिक्सटीन पॉइंट सिक्स जीरो का था। और पिछले दस साल का अगर देखें seventeen point three three percent का रिटर्न दिया है, इसका ट्रेलिंग रिटर्न दिया है इस फंड ने। अगर इसका पाँच पाँच साल का अगर SIP की बात करें, अगर आप दस हज़ार रुपये हर महीना इन्वेस्टमेंट करते हैं, पाँच साल में आपका पैसा छः लाख का पैसा जो है नाइन लाख के आसपास हो गया है। अगर आप दस साल का फंड का देखें, दस साल रिटर्न देखें, तो अगर बारह लाख आप इन्वेस्टमेंट करते हैं हर महीना दस हज़ार रुपये करके, तो आपका पैसा जो है अट्ठाईस लाख रुपीस तक पहुंच गया है, twenty lakh twenty eight lakh plus fund तक प्लस तक पहुंच गया है। अगर टॉप आइए जानते हैं टॉप होल्डिंग्स क्या है इस फंड के अंदर, कौन कौन से स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया है। तो पहले अगर बात करें टॉप फाइव फंड की, टॉप फाइव होल्डिंग्स की बात करें, पहला जो है आईसीआईसीआई बैंक, इसका सबसे बड़ा स्टॉक है जिसमें सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है, nine point two four percent का इसमें इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। इन्फोसिस सेकंड में आता है जो eight point eight two percent है, eight to eight percent investment किया गया है। उसके बाद H D F C bank में six point three zero percent का, भारती एयरटेल में five point six six percentage का, उसके बाद डॉक्टर रेड्डी लैब में five point zero two percent का इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। अगर हम बात करते हैं फंड मैनेजर की बात करें तो फंड मैनेजर यहाँ पे जो है मिस्टर अनिल शाह है, जिनका काफ़ी सालों का एक्सपीरियंस है। ये फंड को दो हज़ार बारह से चार अक्टूबर दो हज़ार बारह से ये मैनेज कर रहे हैं। और इनका क्वालिफिकेशन अगर बात करें B Com, B Com C A and इसके अलावा कॉस्ट अकाउंटेंट इनका क्वालिफिकेशन है। तो इस हिसाब से देखा जाए फंड मैनेजर का काफ़ी सालों का एक्सपीरियंस है, ये फंड को भी अच्छे कई दिनों से ये मैनेज कर रहे हैं। तो ये डिटेल है फंड का। अगर हम टैक्सेशन की बात करें, टैक्सेशन में इसमें ये सवाल आता है हमेशा क्लाइंट के दिमाग में कि हम अगर इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करते हैं हमें क्या टैक्स लगेंगे, क्योंकि ये प्योरली इक्विटी फंड है, क्योंकि ये Flexi Cap fund है, इक्विटी के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है तो इक्विटी फंड है, इसीलिए इसमें कैपिटल गेन्स टैक्स लगेंगे। इसमें दो तरह का कैपिटल गेन्स टैक्स होते हैं नॉर्मली म्यूचुअल फंड में। अगर आप एक साल के अंदर अगर कोई यूनिट्स आपने खरीदा है, अगर एक साल के अंदर आप अगर बेचते हैं तो अगर आपका रिटर्न जो है यानी आपका जो गेन है एक लाख से ज़्यादा होता है तभी आपको टेन परसेंट के हिसाब से आपको टैक्स पे करना होगा। एक लाख से ज़्यादा जो होगा उसका अगेंस्ट में आपको टेन परसेंट का इंटरेस्ट इन टैक्स पे करना होगा। अगर आ, एक साल के बाद अगर सॉरी एक साल के अंदर अगर आप बेचते हैं तो इंटायर अमाउंट जो होगा टोटल अमाउंट के ऊपर आपको पंद्रह परसेंट का आपको टैक्स पे करना होगा, जो कि short term capital gains tax है। यहाँ पे कोई टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा, जब तक आपने कोई यूनिट को होल्ड किया है तब तक कोई टैक्स आपको पे नहीं करना पड़ेगा। अगर आप रिडीम करते हैं तभी आपको टैक्स पे करना होगा। तो ये डिटेल है Aditya Birla Flexi Cap fund के बारे में पूरा डिटेल है, कौन सा फंड है, कितना कौन कौन से स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया है, फंड मैनेजर के बारे में बात किया, इसका परफॉर्मेंस के बारे में बात किया। तो आपको अगर लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करना है तो आप इस फंड में आप जरूर इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि इक्विटी मार्केट लॉन्ग टर्म के लिए होता है, जिनका जिनका टर्म पाँच साल से ज़्यादा है उसमें ये इन्वेस्टमेंट करें। इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह एक बार जरूर लें। तो ऐसे वीडियो अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video. मिलते हैं अगले वीडियो में।